Jyotish Aur Jeevan में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरणों में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूँ। आज हम विचार करते हैं इस बात पर कि घर में या मकान में, ऑफिस में, फैक्ट्री में, कहीं पर भी घड़ी को कौन सी दिशा में लगाया जाना चाहिए। घड़ी को पूर्व में, उत्तर में, पश्चिम में, इन दिशाओं में लगाना चाहिए। लेकिन क्यों? Vastu Shastra और ज्योतिषी आधार पर क्या कारण है कि इन्हीं दिशाओं में घड़ी को लगाना चाहिए, दक्षिण में नहीं? हम इसी को समझते हैं। जब ये बात हमारी समझ में आ जाएगी तो हम इसका पूर्ण लाभ ले सकेंगे, इसके महत्व को समझ सकेंगे। पूर्व दिशा सूर्य की दिशा है और सूर्य निरंतरता के प्रतीक हैं। एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जो निरंतर एक ही गति से चलते रहते हैं। इसीलिए वो हर चौदह जनवरी पर मकर राशि के उसी अंश पर आ जाते हैं। इसीलिए चौदह जनवरी को मकर राशि मन, मकर संक्रांति मनाते हैं। अंशों के अंतर के कारण कभी वो पंद्रह जनवरी को, लेकिन फिर भी उनकी गति एक जैसी है। निरंतर वो श्रम करते रहने के प्रतीक हैं, निरंतर एक ही गति से चलने के प्रतीक हैं। यही शिक्षा देती है। और घड़ी, घड़ी भी समय को निरंतरता बताती है, समय भी बता, घड़ी भी बताती है कि किस तरह से निरंतर चलते रहना चाहिए, बिना रुके चलते रहना चाहिए। घड़ी का और सूरज का ये सामंजस्य प्रेरणादायी है प्रत्येक व्यक्ति के लिए, चाहे वो कोई भी हो, व्यापारी हो, विद्यार्थी हो, गृहस्थ हो, क्योंकि जीवन में सर्वाधिक महत्व है, महत्व समय का है और समय का प्रतिनिधित्व करते हैं सूर्यदेव और घड़ी। इसलिए घड़ी को लगाने की सर्वोत्तम दिशा पूर्व। दूसरी दिशा, दूसरी दिशा है पश्चिम, क्योंकि सूर्यदेव पश्चिम में अस्त हो जाते हैं। वैसे वो अस्त होते हैं, हमें दिखाई नहीं देते, इसलिए सूर्य कभी अस्त नहीं होते। वो अस्त होने के बाद रात्रि में भी वो सतत कार्य करते रहने के प्रतीक हैं, तभी तो दूसरे दिन वापस फिर वो नियत समय पर पूर्व में उदित हो जाते हैं। इसलिए घड़ी को लगाए जाने का दूसरा सबसे उत्तम स्थान है पश्चिम दिशा। तीसरी दिशा है उत्तर।
उसके पीछे कारण है उत्तर दिशा हल्केपन की प्रतीक है, भार सहन करने की क्षमता नहीं है उसमें, निर्भार है वो, वजन सहन नहीं करती। Vastu Shastra यही कर, कहता है कि वजन सहन करने की क्षमता दक्षिण दिशा में है, उत्तर में नहीं। इसीलिए दक्षिण में भारी निर्माण की बात कही जाती है, दक्षिण को भारी रखने की बात कही जाती है। और जो निर्भर होता है वही निरंतर एक गति से चल सकता है। निरंतर निरंतर गतिमान बने रहने में भार, वजन वो बाधा उत्पन्न करता है। उत्तर दिशा निर्भरता की प्रतीक है, विकास की प्रतीक है, विस्तार की प्रतीक है, उन्नति की प्रतीक है। इसलिए तीसरी, तीसरे नंबर की जो दिशा है घड़ी लगाने के लिए उत्तम, वो है उत्तर, दक्षिण दिशा। दक्षिण दिशा भार के प्रतीक है, वजन सहन करने की क्षमता भारी है वो अपने आप में। जब भारी होगी तो निश्चित रूप से वो निरंतर गति बनाए रखने में बाधा उत्पन्न करेगी, सहजता से गति बनाई नहीं रही रही जा सकती। और समय, समय की मांग है कि निरंतर गतिमान बने रहना चाहिए, इसलिए दक्षिण दिशा में घड़ी लगाने का निषेध है। दूसरे शब्दों में, दूसरी मान्यता के आधार पर दक्षिण दिशा को यम की दिशा माना जाता है और घड़ी समय बताती है, अंगित करती, इंगित करती है वो पर्टिकुलर टाइम को, समय को। कैलेंडर वो भी समय बताता है। इसलिए जो समय सूचक यंत्र हैं, घड़ी हुआ, कैलेंडर हुआ, ये कभी भी दक्षिणी दिशा पर नहीं लगाए जाने चाहिए। इनके लिए श्रेष्ठतम दिशा पूर्व, दूसरे नंबर पर पश्चिम और तीसरे नंबर पर उत्तर है। अब इन दिशाओं में यदि दरवाज़ा हो, गेट, तो उसके ऊपर भी घड़ी नहीं लगनी चाहिए, घड़ी को दरवाजे के ऊपर भी नहीं लगाना चाहिए। तीसरी बात, घड़ी खरीदते समय ध्यान रखना चाहिए कि वो गोल हो तो सर्वोत्तम, या फिर उसके डिजाइन में उसके गोने गोलाई लिए गोलाई लिए हुए हों। चौकोर घड़ी खरीदने से बचना चाहिए। ये घड़ी समय का प्रतिनिधित्व करती है, समय जीवन का मूल्यतम, सबसे मूल्यवान अगर जीवन में है कोई वस्तु तो वो है समय। तो समय का महत्व दिखाती है, उसका मूल्य प्रदर्शित करती है, निरंतर गतिमान रहने के का प्रतीक है वो, और सूर्य भी उसी का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसलिए श्रेष्ठतम दिशा पूर्व, उनके अस्त होने की दिशा पश्चिम, तीसरे नंबर पर उत्तर और दक्षिण का निषेध है। मैं आप सबके उत्तम समय की कामना करता हूँ, ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आप सबका समय प्रगति कारक हो। इसी प्रार्थना के साथ आपको प्रणाम, नमस्कार, नमन।